मानसून ने अब देश के लगभग सभी हिस्सों को कवर कर लिया है। उत्तर भारत में भी लगातार बारिश हो रही है। इस बार किस तरह की बारिश रहेगी और कैसी परिस्थितियाँ रहेंगी, बात करने के लिए हमारे साथ हैं मौसम वैज्ञानिक अतुल कुमार सिंह जी। अतुल जी, बारिश शुरू हो गई है, मानसून आ गया है, तो इससे राहत तो दिख रही है, टेम्परेचर में गिरावट है?
जी देखिए, मानसून आ गया है और मानसून ने पूरे देश को कवर भी कर लिया है और पिछले एक हफ्ते से देखें तो पूर्वी उत्तर प्रदेश के कुछ दक्षिणी वाले हिस्सों को छोड़कर पूरे प्रदेश भर में अच्छी बारिश देखी गई है। अगर हम पिछले हफ्ते की बारिश की बात करें तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश के ज़्यादातर स्थानों पर, अनेक स्थानों पर और पूर्वी उत्तर प्रदेश के नॉर्थवर्ड हिस्से में सामान्य से ज़्यादा बारिश हुई है। इसी के साथ अगर तापमान की बात करें तो क्योंकि दिन में ज़्यादातर स्थानों पर जहां बारिश कम भी हुई है वहां पे भी बादल बने हुए हैं, क्योंकि मानसून ट्रफ जो होती है वो मानसून ट्रफ प्रदेश से होकर ही गुजर रही है। हालांकि इस समय इसकी स्थिति सामान्य से थोड़ा सा नॉर्थ में है, वो प्रदेश में राजधानी लखनऊ और बलिया होते हुए पास हो रही है और उधर फिरोजपुर से शुरू होकर मणिपुर तक जा रही है, लखनऊ और बलिया होते हुए। तो इस वजह से इसके नॉर्थ में, इसलिए तराई इलाकों में और नॉर्थवर्ड ज़िलों में ज़्यादा अच्छी बारिश हो रही है, भारी बारिश हो रही है। लेकिन ये आगे आने वाले एक दो दिनों में इसके थोड़ा सा साउथ में अपनी सामान्य स्थिति की ओर आने की संभावना है। इस वजह से जो साउथ के हिस्सों में या सेंट्रल यूपी में कम बारिश हो रही थी उसमें बढ़ोतरी होगी। लखनऊ में आज से ही बारिश बढ़ना शुरू हो गई है, आगे आने वाले एक दो दिनों में इसमें और बढ़ोतरी होगी।
अच्छा, ये जो बारिश हो रही है लेकिन इसमें उमस भी हो रही है, यानी ह्यूमिड एक तरह से वेदर है, तो ये क्या जारी रहेगी स्थिति या जैसे जैसे बारिश ज़्यादा होगी ये कम हो जाएगी?
देखिए, जब तक मानसून एक्टिव कंडीशन में है तब तक तो ज़्यादातर स्थानों पर बारिश हो रही है। अगले पाँच सात दिनों की बात करें तो पूर्वी उत्तर प्रदेश में अनेक स्थानों से लेकर ज़्यादातर स्थानों पर बारिश होती रहेगी। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में भी जो है शुरू के पाँच दिन तो जो है वो अनेक स्थानों से लेकर ज़्यादातर स्थानों पर बारिश होती रहेगी। तो मतलब ये चार पाँच दिन अगले जो हैं इसमें हमेशा लगभग बादल छाए रहेंगे आसमान में। उमस फिलहाल रहेगी क्योंकि अधिकतम आर्द्रता और न्यूनतम सापेक्षिक आर्द्रता दोनों ही जो है वो सत्तर परसेंट या उससे ज़्यादा है, तो इस वजह से उमस आर्द्रता की वजह से होती है, वो उमस तो जारी रहेगी।
इस बार एल नीनो की जगह ला नीना सक्रिय होगा, तो उसमें आपको लगता है कि क्या स्थितियां बनेंगी?
देखिए, अभी जो है वो इस अभी तक एल नीनो चल रहा था, अभी एल नीनो जो है उसका वार्म फेज एल नीनो होता है, एल नीनो वार्म फेज ख़त्म हो गया है, इस समय न्यूट्रल नीनो हो गया है। और आगे आने वाले समय में जो है मानसून ऋतु के उत्तरार्ध में यानी कि दूसरे चरण में अगस्त सितंबर के दौरान इसके कोल्ड फेज यानी कि ला नीना की परिस्थितियों में परिवर्तित होने की संभावना है। अभी भी जो न्यूट्रल नीनो का फेज है, एक्चुअली अगर हम देखें इंडियन समर मानसून के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो इसके जो लार्ज स्केल ड्राइवर्स होते हैं, भौगोलिक परिस्थितियाँ जो इसको प्रभावित करती हैं, वो दो मुख्य कारक जो हैं, एक तो एल नीनो का फेज होता है, दूसरा जो होता है वो इंडियन ओशन डाइपोल होता है, भारतीय महासागरीय द्विध्रुव। तो ये दोनों ही इस समय न्यूट्रल फेज में हैं और न्यूट्रल फेज जो होती है वो भारतीय उपमहाद्वीप में समर मानसून को निगेटिवली इम्पैक्ट नहीं करती है, वो या तो पॉजिटिवली इम्पैक्ट करती है या न्यूट्रल बिहेव करती है। तो इसी वजह से हमने अगर उत्तर प्रदेश या भारत के परिप्रेक्ष्य में भी बात करें तो भारत में जो है वो जुलाई महीने के दौरान जो अभी हमने दीर्घावधि पूर्वानुमान अद्यतन किया है उसके अनुसार जुलाई महीने के दौरान उत्तर प्रदेश सहित भारत के ज़्यादातर हिस्सों में सामान्य से कुल समेकित वर्षा जो है वो सामान्य से अधिक होने की संभावना है। उत्तर प्रदेश के विषय में स्पेशली बात करें तो उत्तर प्रदेश के पूर्वोत्तर तराई हिस्सों को छोड़कर बाकी सारे हिस्सों में, ज़्यादातर हिस्सों में जो है वो सामान्य अथवा सामान्य से अधिक बारिश होने की संभावना है। सिर्फ पूर्वोत्तर तराई का गोरखपुर के आसपास का हिस्सा जो है वहाँ कुछ जगहों पे सामान्य से थोड़ी कम बारिश हो सकती है। लेकिन यहाँ मैं ये स्पष्ट करना चाहूँगा कि सामान्य से थोड़ी कम बारिश का मतलब ये नहीं है कि उस क्षेत्र में बारिश नहीं होगी, क्योंकि जो हमारे लॉन्ग टर्म क्लाइमेटिक नॉर्मल्स हैं उनके हिसाब से देखें तो पूर्वोत्तर तराई ही जो है वो सबसे ज़्यादा रेनफॉल रिसीव करने वाला क्षेत्र है। तो वहाँ पे उस हाईएस्ट नॉर्मल की तुलना में थोड़ी कम बारिश हो सकती है, अदरवाइज पूरे उत्तर प्रदेश में जो है वो जुलाई महीने के दौरान अच्छी बारिश होगी।
शुक्रिया। तो पूरे जुलाई महीने में उत्तर प्रदेश में सामान्य से अच्छी बारिश होगी, तराई क्षेत्रों में कुछ छोड़ करके सामान्य से कम होगी, लेकिन वो भी इतनी कम नहीं होगी। तो यानी कि जो गर्मी हुई थी उससे अब राहत मिल रही है, थोड़ी सी उमस की स्थिति है, लेकिन उसके बावजूद जिस तरह से दिन का तापमान गिरा है उससे ये कहा जा सकता है कि लोगों को राहत मिल रही है इस बार मानसून में। वीडियो जर्नलिस्ट गौरव गुप्ता के साथ शिल्पी सेन, लखनऊ।